भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन isro Chandrayaan 3 की लॉन्चिंग के साथ ही चाँद की सतह पर सॉफ्ट लैंडिंग कराने की तैयारी में है। अंतरिक्ष यान अब 23 अगस्त को अपने निर्धारित चंद्रमा लैंडिंग के लिए तैयार है। यह प्रयास भारत को संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस और चीन की कंपनी में शामिल होकर इस उल्लेखनीय मील के पत्थर को हासिल करने के लिए विश्व स्तर पर चौथा राष्ट्र बनने के रास्ते पर रखता है। मिशन को 14 जुलाई को आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से जीएसएलवी मार्क तीन एलवीएम तीन हेवीलिफ्ट लॉन्च वाहन के माध्यम से प्रभावी रूप से लॉन्च किया गया था। यह 23 अगस्त को चंद्रमा के बाहरी हिस्से को छूने के लिए तैयार है। यह भारत के तीसरे चंद्र अभियान और चंद्रमा के इलाके पर एक नाजुक लैंडिंग प्राप्त करने के लिए इसके दूसरे प्रयास का प्रतिनिधित्व करता है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन ISRO ने बुधवार को Chandrayaan 3 अंतरिक्षयान की कक्षा में कमी लाने की प्रक्रिया सफलतापूर्वक पूरी कर ली। ISRO ने एक बयान में कहा, आज के सफल प्रक्षेपण ने Chandrayaan 3 को एक सौ तिरपन किलोमीटर गुना एक सौ तिरसठ किलोमीटर की कक्षा में स्थापित कर दिया। इसके साथ ही चंद्रमा की ओर जाने वाली प्रक्रियाओं को पूरा कर लिया जाता है।